इस लड़की को बेज दिया गया for just 250 डॉलर्स नॉर्थ कोरिया में जब ये छोटी थी इसके फादर को अरेस्ट किया गया for black marketing इसने और इसकी मा ने देश छोड़ दिया और चले गए चाइना वहाँ इसे बेज दिया गया for 250 डॉलर्स as a sex slave एक दिन इसने decide कि इसे भागना है गई South Korea और वहां से USA इसने सब जहिला for sex abuse and starvation she was broke and depressed then इसने सोचा कि इस दल्दल से निकलने का एक ही तरीका है to get education आज इसके speeches पूरी दुनिया सुनती है इससे inspire होती है इसके books पढ़ती है आज ये successful hard work and education put together can change destiny and life